नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, आप अपने आसपास देखते होंगे कि कोई बहुत जल्द सफल हो जाता है और किसी को बहुत टाइम लगता है। इसमें अंतर है सिर्फ सोच का। एक अपने लक्ष्य के प्रति गंभीर रहता है, दूसरा लापरवाह रहता है। एक वैकेंसी का नोटिफिकेशन आते ही उसे अपना लक्ष्य बनाकर पूरी ईमानदारी और कड़ी मेहनत के साथ लग जाता है, जब तक मेरिट लिस्ट में नाम ना आ जाए। दूसरा है कि Exam Date या एडमिट कार्ड के इंतज़ार में लापरवाह रहता है, Exam Date आने के बाद तैयारी में लगता है। तो इतना आसान भी नौकरी नहीं है। तो जो लोग भी अभी से तैयारी कर रहे हैं, अभी से तैयारी में लगे हुए हैं, you are the best. Routine बनाकर और जोश के साथ लगे रहिए जब तक शानदार सफलता का परचम न लहरा दें। हर दिन का सदुपयोग कीजिए, आप निश्चित रूप से सफल होंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सेट के माध्यम से स्मार्ट स्टडी। पहला क्वेश्चन है कि समुद्र की गहराई किस यंत्र द्वारा मापी जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है फेदोमीटर द्वारा समुद्र की गहराई मापी जाती है। अब यहाँ से जो भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है वो सबको यहाँ पर देखेंगे। जैसे एक क्वेश्चन आता है कि एक समुद्री मील बराबर क्या होता है, तो एक समुद्री मील बराबर होता है one point eight one point eight five two kilometre, ठीक है, एक समुद्री मील। समुद्री मील क्या है? तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि समुद्री दूरी को किस में मापी जाती है, तो समुद्री मील में मापी जाती है या तो नॉटिकल मील इसे बोला जाता है, ठीक है, नॉटिकल मील में मापी जाती है। तो वही एक नॉटिकल मील बराबर होता है एक दशमलव आठ पाँच दो किलोमीटर, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ से एक क्वेश्चन आता है कि पानी में वस्तुओं की दूरी, दिशा या तो वेग को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो पानी के अंदर जो वस्तुओं को पता लगाने के लिए सोनार का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब इसी तरह एक है रडार। तो रडार क्या है? ये रडार है पानी के ऊपर, यानी कि वायुयान जो होता है, वायुयान के द्वारा जो किसी वस्तु या दिशा को वेग का पता करने के लिए वो रडार का प्रयोग किया जाता है। अब पानी के अंदर ये सब चीज़ का पता करने के लिए सोनार का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बस पृथ्वी की आयु का मापन निम्न में से किस विधि द्वारा किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है यूरेनियम विधि के द्वारा पृथ्वी की आयु की गणना किया जाता है, ठीक है। अब इसी तरह एक है कि कार्बनिक पदार्थों की आयु किससे ज्ञात की जाती है? तो ये आपको ध्यान रखना है, कार्बनिक पदार्थों की आयु कार्बन डेटिंग विधि द्वारा पता लगाया जाता है, ठीक है। अच्छा, चट्टानों की आयु किसके द्वारा पता लगाया जाता है? तो रेडियोधर्मी डेटिंग द्वारा पता लगाया जाता है, ठीक है। यहाँ तीन क्वेश्चन हो गया। पृथ्वी की आयु जो है वो यूरेनियम डेटिंग द्वारा विधि द्वारा पता लगाया जाता है, और ये जो कार्बनिक पदार्थ की आयु जो है वो कार्बन डेटिंग विधि द्वारा पता लगाया जाता है, और चट्टानों की जो आयु है वो रेडियोधर्मी डेटिंग द्वारा पता लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर एच कारक किस जंतु में देखा गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है आर एच कारक जो है ना, आर एच फैक्टर जो है ये बंदर में देखा गया था, ठीक है। बंदर में इसका पहली बार देखा गया था आर एच फैक्टर। ये रक्त से संबंधित है, जो ब्लड ग्रुप है, ठीक है, उससे संबंधित है। तो इसलिए आपको यहाँ पर दो तीन क्वेश्चन है कि इंपॉर्टेंट पूछा जाता है। तो रक्त एक जैसे कि क्या क्या है, तो ये रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है। रक्त का पीएच मान कितना होता है, तो वो होता है सेवन पॉइंट फोर। अब ब्लड ग्रुप यानी कि रक्त समूह का खोज किसने किया, तो लैंडस्टीनर ने किया था। और रक्त परिसंचरण की खोज किसने किया था, तो विलियम हार्वे ने किया था, ठीक है। रक्त परिसंचरण की खोज विलियम हार्वे ने किया। इसे याद कैसे रखना है, देखिए रक्त परिसंचरण को परिवहन से रिलेट कीजिए, ठीक है। रक्त परिसंचरण पर, तो पर, परिवहन किस पे होता है, हाईवे पे चलता है। तो वही विलियम हार्वे ना बोलकर विलियम हाईवे बोलिए। रक्त परिसंचरण की खोज किसने किया, तो विलियम हाईवे ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिलेराइट निम्नलिखित में से किसका अयस्क है, तो इसका करेक्ट आंसर है मिलेराइट जो है ये निकेल का अयस्क है, ठीक है। अब इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको याद रखना है, जैसे कि पायरोलुसाइट और मैग्नेटाइट ये मैग्नीज का अयस्क है, ठीक है। मैग्नीज का अयस्क है कौन कौन, पायरोलुसाइट और मैग्नेटाइट ये मैग्नीज का अयस्क है, ठीक है। और एक है मैग्नेसाइट और डोलोमाइट और कार्नेलाइट, ये तीनों जो है वे मैग्नीशियम का अयस्क है, ठीक है। मैग्नीशियम का अयस्क कौन कौन सा है, मैग्नेसाइट, डोलोमाइट और कार्नेलाइट, ये मैग्नीशियम का अयस्क है। और ग्रीनोकाइट जो है वो कैडमियम का अयस्क है। कैडमियम का अयस्क कौन सा है, ग्रीनोकाइट, ठीक है। अब दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ है जो कि एग्जाम में बार बार रिपीट होता है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो, ठीक है। जैसे कि पिच ब्लेंड किसका अयस्क है, तो ये यूरेनियम का अयस्क है। तो आपको ध्यान रखना है कार्नेलाइट और पिच ब्लेंड ये यूरेनियम का अयस्क है। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि थोरियम किसका अयस्क है, तो थोरियम मोनाजाइट का अयस्क है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। थोरियम किसका अयस्क है, तो मोनाजाइट का अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कशेरुक रज्जु में कितनी जोड़ियां तंत्रिका निकलती है, तो इसका करेक्ट आंसर है इकतीस जोड़ी तंत्रिका निकलती है कशेरुक रज्जु में। कशेरुक रज्जु मतलब स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। अब यहाँ आई है कितनी जोड़ियां तंत्रिका निकलती है। अब तो तंत्रिका की बात आई तो एक क्वेश्चन आता है कि तंत्रिका तंत्र की इकाई क्या है, तो न्यूरॉन है, ठीक है। अब इसी तरह का कन्फ्यूजन जो आपको कर सकता है, तो इसलिए ये भी याद रखना है किडनी की इकाई क्या है, यानी कि किडनी यानी कि गुर्दे कि इसका इकाई है नेफ्रॉन, और तंत्रिका तंत्र की इकाई न्यूरॉन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर होता है, तो इसका करेक्ट आंसर है कशेरुक रज्जु में होता है, यानी कि स्पाइनल कॉर्ड द्वारा ही प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण किया जाता है। प्रतिवर्ती क्रिया किसको कहते हैं, जैसे अचानक आप गर्म में गर्म चीज़ में हाथ जैसे छू लेते हैं तो वो जो महसूस करता है तो स्पाइनल कॉर्ड द्वारा ही किया जाता है। जैसे कि कि जैसे कि पैरों में क्या है ना, कांटे कांटे जब चुभता है तो हम तुरंत है ना पैरों को पीछे और खींच लेते हैं, तो ये सब क्या है, प्रतिवर्ती क्रिया के द्वारा ही होता है ये, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर के तापक्रम के संबंध में सही कथन चुनिए। तो इसका करेक्ट आंसर है कि किसी भी मौसम में शरीर के तापमान में कोई परिवर्तन नहीं होता, ये ध्यान रखना है। मानव शरीर के तापमान में कोई परिवर्तन किसी भी मौसम में नहीं होता है। हमें जो है कि जो किसी कोई भी मौसम हो, मानव शरीर का सामान्य तापमान जो होता है वो अंठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट होता है और सेंटीग्रेड में जो होता है सेल्सियस में सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि भूख, प्यास, प्यार, घृणा, ताप, ये सबको नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है? तो मस्तिष्क का एक भाग है हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस के द्वारा ही भूख, प्यास, प्यार, घृणा, ताप को नियंत्रित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी आने पर श्वास की गति क्या होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है सामान्य से बढ़ जाती है। रक्त में जो है ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी आती है ना तो श्वास की गति बढ़ जाती है, ठीक है। अब यहाँ से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है सबको एक साथ रिवीजन करेंगे। दोस्तों किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने का शानदार तरीका ये होता है कि जब भी आपके सामने कोई क्वेश्चन आए, चाहे आप पढ़ाई कर रहे हो, सेट प्रैक्टिस कर रहे हो, या तो कहीं से भी आपको दिमाग में कोई क्वेश्चन आए, तो उससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है सबको एक साथ रिविजन करना चाहिए, ठीक है। अब जैसे यहाँ रक्त की बात आई, रक्त से कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। जैसे रक्त में ऑक्सीजन के परिवहन के लिए जिम्मेदार कौन है, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। यानी कि रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन कौन करता है, तो आरबीसी करता है, ठीक है। अगर आरबीसी ऑप्शन में नहीं रहता ना तो कभी रहता है कि हीमोग्लोबिन रहता है, तो आपको ध्यान रखना है आरबीसी के अंदर ही है ना एक प्रोटीन होता है हीमोग्लोबिन, जो कि ऑक्सीजन का वहन करता है। जैसे एक क्वेश्चन पूछा गया है डायरेक्ट ऐसे कि हीमोग्लोबिन का कार्य है, तो हीमोग्लोबिन का क्या कार्य है, ऑक्सीजन का वहन करना, ठीक है। और एक क्वेश्चन आता है जैसे कि रक्त है तो रक्त क्या है, एक तरल संयोजी ऊतक है। रक्त का पीएच मान कितना है, सेवन पॉइंट फोर है, ठीक है। अच्छा, मानव शरीर में जो मानव का कुल वजन का कितना प्रतिशत रक्त होता है, तो सेवन परसेंट जो होता है वो रक्त होता है, ठीक है। और रक्त समूह की खोज किसने किया था, कार्ल लैंडस्टीनर ने किया, और रक्त परिसंचरण की खोज विलियम हार्वे ने किया था, ठीक है। और सर्व जो ग्राही रक्त समूह कौन सा है, ए बी है, और सर्वदाता कौन सा है, ओ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लंबाई की न्यूनतम इकाई निम्न में से कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये जो फर्मी मीटर है ये लंबाई का न्यूनतम इकाई है। कैसे, तो ऐसे समझिए, एंगस्ट्रॉम जो है, जो एंगस्ट्रॉम दस के पावर माइनस दस मीटर होता है, ठीक है। फर्मी मीटर क्या होता है, दस के पावर माइनस पंद्रह मीटर होता है।
और नैनोमीटर जो होता है दस के पावर माइनस नौ होता है, और माइक्रोन जो होता है वो दस के पावर माइनस छः मीटर होता है। तो इसमें पूछा है सबसे कम कौन होगा, तो सबसे कम माइनस में है तो इसलिए सबसे ज़्यादा पावर वाला होगा। ये दस के पावर माइनस पंद्रह जो है ये सबसे न्यूनतम इकाई है लंबाई के, तो फर्मी मीटर इसका आंसर हो जाता है, ये ध्यान रखना है। डायरेक्ट कभी है ना एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाता है कि एक नैनोमीटर बराबर होता है, तो आपको याद रखना है ये नैनो में क्या होता है, दस के पावर माइनस नौ मीटर और माइक्रो में होता है दस के पावर माइनस छः मीटर, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है टेन, शरीर का ऐसा कौन सा अंग है जो हर समय काम करता है? तो हर समय काम कौन कर सकता है? हृदय, यानी कि आप जब सोए भी रहते हैं फिर भी हृदय काम करते रहता है, तो ये है इसका आंसर हो गया हृदय। अब हृदय का अध्ययन क्या कहलाता है? तो कार्डियोलॉजी कहलाता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसका बीमीय सूत्र M zero L one T minus one के बराबर है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये जो चाल का है ना बीमीय सूत्र जो होता है M zero L one T minus one के बराबर होता है। देखिए चाल और वेग ये दोनों का बीमा है ना समान होता है, ये ध्यान रखना है। चाल और बीमा वेग दोनों का बीमीय सूत्र यही होता है। और चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटा समय, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्वसन के दौरान वायु के गमन का सही क्रम क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये नासा मार्ग से हो होकर जाती है, जो वायु का गमन होता है नासा मार्ग से ट्रेकिया में, ट्रेकिया से ब्रोंकाई में, फिर ब्रोंकाई से ब्रेकियोल्स में, ठीक है। अब ब्रेकियोल्स से फिर फेफड़े में जाती है, तो यही साइकिलिंग चलते रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निर्वात में गमन करने वाले तरंग है, तो इसका करेक्ट आंसर है कि निर्वात में जो गमन कर सकता है तरंग है वो विद्युत चुंबकीय तरंग है, ठीक है। बाकी जो अनुदैर्ध्य तरंग, अनुप्रस्थ तरंग है और ये ध्वनि तरंग है, ये निर्वात में गमन नहीं करती है, ये इसको गमन करने के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता होती है। और विद्युत चुंबकीय तरंग जो है वो निर्वात में भी गमन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा भौतिक परिवर्तन है? भौतिक परिवर्तन का मतलब होता है कि जो भी परिवर्तन हुआ तो वो प्रक्रिया दोबारा है ना उसे दोहराया जा सके, ठीक है, वो भौतिक परिवर्तन कहलाता है। और रासायनिक परिवर्तन मतलब एक बार परिवर्तन हो गया तो फिर वो दोबारा वो वो प्रक्रिया दोहराया ना जा सके, ठीक है, वो रासायनिक परिवर्तन हो जाता है। तो जैसे लोहे में जंग लगना, एक बार जंग लग गया तो वो खराब हो जाता है, फिर दोबारा से वो प्रक्रिया नहीं दोहराया जा सकता, ये सब रासायनिक परिवर्तन हो गया। सब्जियों का पकना रासायनिक परिवर्तन हो गया, मोमबत्ती का जलना रासायनिक परिवर्तन हो गया, बर्फ़ का पिघलना, जैसे बर्फ़ है ठोस में पिघल के वो क्या हुआ, द्रव में आ गया पानी में, फिर आप पानी को है ना आप बर्फ़ बना सकते हैं, यानी कि फिर वो प्रक्रिया दोहरा सकते हैं, तो ये भौतिक परिवर्तन हो गया। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है बर्फ़ का पिघलना जो है ये भौतिक परिवर्तन होता है, ठीक है। और जैसे यहाँ मोमबत्ती का जलना है ना ये रासायनिक परिवर्तन है, लेकिन मोमबत्ती का पिघलना जो है वो क्या हो जाता है, भौतिक परिवर्तन हो जाता है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस एक के लिए केशिकत्व एकमात्र कारण नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये पौधों की जड़ों से जल का इसके पर्ण समूह की ओर बढ़ना केवल एकमात्र है ना, केशिकत्व एकमात्र कारण नहीं है। देखिए केशिकत्व भी है और केशिकत्व के अतिरिक्त इसमें ना ससंजन तथा पर्ण समूह की भी भूमिका होती है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। बाकी केशिकत्व के कारण होता है स्याही का सूखना। डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछा जाता है, जैसे स्याही का सूखना जो है वो किसका उदाहरण है? तो केशिकत्व क्रिया का उदाहरण है। जैसे भूमिगत जल का ऊपर चढ़ना केशिकत्व क्रिया का उदाहरण है। सूती कपड़े पर या तो सूखा जो कपड़ा होता है उस पर जल की बूंद का फैलना, ये सब केशिकत्व क्रिया के कारण होता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तत्व नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये गैस जो है ये तत्व नहीं है, ठीक है। देखिए तत्व कहते किसे? तत्व उन शुद्ध सब पदार्थ को कहते हैं जो केवल एक ही तरह के परमाणु से बने होते हैं, वो तत्व कहलाता है। जैसे कि ये गैस तत्व नहीं है, बाकी जैसे धातु है ये तत्व है, अधातु जो है वो तत्व है, उपधातु जो है वो सारे क्या होते हैं? तत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को किस दाब पर संग्रहित किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है उच्च दाब पर संग्रहित किया जाता है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को, ठीक है। अब ठोस कार्बन डाइऑक्साइड से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में बार बार रिपीट होता है कि शुष्क बर्फ कहा जाता है। तो शुष्क बर्फ किसे कहा जाता है? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को ही शुष्क बर्फ कहा जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड का ये होता है सूत्र है ना, सी ओ टू, तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कृषि में प्रयुक्त यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा निम्नलिखित में से कितनी होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है छियालीस प्रतिशत यूरिया में नाइट्रोजन पाया जाता है, ठीक है, इसका आंसर हो गया छियालीस प्रतिशत। अब यूरिया का सूत्र भी आपको याद रखना है, एन एच टू होता है और सी ओ एन एच टू होता है, ठीक है। एक बार मालूम ये बी पी एस सी में क्वेश्चन पूछ लिया था कि यूरिया में इनमें से क्या है, तो ऑप्शन में मालूम एक में दिया होता है जैसे एन एच, एन एच, एक में दिया है एन एच सी, एक में दिया था एन एच सी ओ। तो आपको याद रखना है जो यूरिया में है ना, एन भी है, एच भी है, सी भी है, ओ भी है, ठीक ना, N H two C O N H two इसका सूत्र है। तो इसमें क्या है, नाइट्रोजन भी, हाइड्रोजन भी, कार्बन भी और ऑक्सीजन भी है। तो ये चारों है यूरिया में, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा यूरिया से एक और क्वेश्चन आता है तो आपको याद रखना है, जैसे प्रयोगशाला में संश्लेषित किया जाने वाला पहला कार्बनिक यौगिक कौन सा है, तो वो भी है यूरिया, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक वायु प्रदूषक का जैव सूचक है, तो इसका करेक्ट आंसर है जो लाइकेन है ना, ये वायु प्रदूषक का जैव सूचक है, ठीक है। एक क्वेश्चन तो ये हो गया, और लाइकेन से एक क्वेश्चन आता है कि लाइकेन किसका सहजीवी संबंध है, तो लाइकेन किसका है, कवक और शैवाल का सहजीवी संबंध होता है। डायरेक्ट क्वेश्चन घुमा के ऐसे भी पूछा जाता है कि कवक और शैवाल का सहजीवी संबंध कौन होता है, तो लाइकेन होता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है, लाइकेन।
अच्छा, यहाँ शैवाल और कवक आया है, तो शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? शैवालों का अध्ययन कहलाता है फाइकोलॉजी, है ना। शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी और कवक का अध्ययन माइकोलॉजी। इसे याद कैसे रखना है ताकि कभी कंफ्यूजन भी ना हो और हमेशा याद भी रहे। साफ काम, ठीक है, एक शब्द बोलना है साफ काम, तो आपको याद रहेगा हमेशा। शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी और कवक का अध्ययन माइकोलॉजी, और दोनों का सहजीवी संबंध लाइकेन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दंत लवक निम्नलिखित में से कैल्शियम के किस यौगिक से बनता है? दंत लवक किसको बोला जाता है मालूम? इसका इंग्लिश होता है एनामेल। दांतों का जो परत होता है ना वो एनामेल कहलाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसका करेक्ट आंसर होता है कैल्शियम फॉस्फेट। कैल्शियम फॉस्फेट यौगिक से बनता है दंत लवक, ठीक है। यहाँ से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि शरीर का सबसे कठोरतम भाग कौन सा है, तो ये दंत लवक ही है, एनामेल, ठीक है, ये जो कि शरीर का सबसे कठोरतम भाग है। और अच्छा, दांत कितने प्रकार के होते हैं? तो दांत चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा है? इंसाइजर, केनाइन, प्रीमोलर और मोलर। इंसाइजर जो कि काटने का काम आता है, केनाइन फाड़ने के लिए काम आता है, और प्रीमोलर और मोलर ये चबाने के लिए काम आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाष्पीकरण के कारण शीतलता कैसे होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है कि द्रव के कण द्वारा ऊर्जा अवशोषित करने के कारण क्या होता है? शीतलता होती है। वाष्पीकरण के कारण शीतलता कैसे होती है? तो द्रव के कण द्वारा ऊर्जा अवशोषित करने के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वैज्ञानिक ने द्रव्यों की विभाज्यता का सिद्धांत सर्वप्रथम प्रस्तुत किया? इसका करेक्ट आंसर है जॉन डाल्टन ने किया था। क्या किया था? द्रव्यों की विभाज्यता का सिद्धांत सबसे पहले दिया था जॉन डाल्टन ने। जॉन डाल्टन से एक और क्वेश्चन आता है कि परमाणु का सिद्धांत किसने दिया था? तो जॉन डाल्टन ने ही दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो आपको याद करवाएं, देखिए दो क्वेश्चन आता है, आप इसमें कंफ्यूजन होता है इंसान, एक होता है निकट दृष्टि दोष, एक होता है दूर दृष्टि दोष, ठीक है। इसमें आपको भी मालूम है एक उत्तल लेंस से ठीक होगा, एक अवतल लेंस से ठीक होगा, तो कभी कंफ्यूजन ना हो, एक दूसरे में एक्सचेंज ना हो और याद भी हमेशा रहे। तो इसे याद कैसे रखना है, देखिए एक है उत्तल लेंस और एक है अवतल लेंस, यही दोनों यूज होगा ये दोनों में, ठीक है। अब कौन किस में होगा तो ये ध्यान रखना है। देखिए ये निकट दृष्टि दोष है, इसमें तीन लेटर है, तीन लेटर वाले को ठीक करने के लिए चार लेटर वाले लेंस चढ़ा देंगे, अवतल लेंस। और ये दो लेटर है इसमें दूर दृष्टि में, तो दो लेटर वाले को ठीक करने के लिए तीन लेटर वाला लेंस चढ़ा देंगे, यानी कि उत्तल लेंस का प्रयोग होगा दूरदृष्टि को ठीक करने के लिए, ठीक है। ये याद हो गया। और एक क्वेश्चन सिंपल आता है, आपको इंग्लिश में दे दिया रहेगा, तो वो भी आपको ध्यान रखना है कि हाइपरमेट्रोपिया, हाइपरमेट्रोपिया मतलब क्या होता है? दूरदृष्टि दोष, और मायोपिया मतलब होता है निकट दृष्टि दोष, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैग्नीशियम क्लोराइड का रासायनिक सूत्र निम्न में से क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये जो M G C L two है ये मैग्नीशियम क्लोराइड है, है ना, इसका रासायनिक सूत्र हो गया मैग्नीशियम क्लोराइड का M G C L two. और एक चीज़ यहाँ याद रखना है, मैग्नीशियम के परमाणु संख्या कितना होता है, बारह होता है। और मैग्नीशियम का जो संकेत होता है वो कौन सा है, एम जी होता है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, एम जी संकेत। देखिए संकेत भी क्वेश्चन पूछा जाता है। अभी बिहार दरोगा का जो एग्जाम हुआ है सत्रह दिसंबर को, उसमें संकेत से ना परमाणु जो होता है ये तत्व होता है, इसका संकेत से क्वेश्चन पूछा गया था। तो यह मैग्नीशियम का संकेत क्या है, एम जी है, प्रतीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ये बेंजामिन फ्रैंकलिन ने तड़ित चालक का आविष्कार किया। तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया? बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था, ठीक है। और एक क्वेश्चन यहाँ पूछा जाता है कि बल्ब का आविष्कार किसने किया? तो थॉमस अल्वा एडिसन ने किया था। बल्ब का आविष्कार थॉमस अल्वा एडिसन ने किया था। अच्छा, विद्युत धारा के आविष्कार के लिए कौन जाना जाता है? तो वोल्टा को विद्युत धारा के आविष्कार के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक समीक्षा दो हज़ार बाईस-तेईस के अनुसार भारत क्रय शक्ति क्षमता के संदर्भ में भारतीय अर्थव्यवस्था का क्रम क्या है? यानी कि विश्व में भारत का स्थान कौन सा है क्रय शक्ति क्षमता के संदर्भ में? तो इसका करेक्ट आंसर है ये तीसरा है, ठीक है, तीसरा है भारत का स्थान किसमें, क्रय शक्ति क्षमता के संदर्भ में। और विनिमय दर के संदर्भ में कौन सा स्थान है विश्व में? तो पांचवा स्थान है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। भारतीय अर्थव्यवस्था का विनिमय दर के संदर्भ में विश्व में कौन सा स्थान है? तो पांचवा स्थान है, ठीक है। और एक क्वेश्चन यहाँ पूछा जाता है कि भारत में आर्थिक उदारीकरण का जनक किसे कहा जाता है? तो डॉक्टर मनमोहन सिंह को कहा जाता है, ठीक है। करंट अफेयर में क्वेश्चन आपको यहाँ याद रखना है कि अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार 2023 किसे मिला? तो क्लाउडिया गोल्डिन को मिला। इसे याद कैसे रखना है? काफ़ी आसान है, एग्जाम में आएगा आसानी से आप टिक कर देंगे। कैसे? देखिए, अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार क्लाउडिया गोल्डिन को मिला, तो अर्थशास्त्र का मतलब अर्थव्यवस्था से रिलेट करिए। और क्लाउडिया गोल्डिन है तो गोल्डिन को गोल्ड से रिलेट करिए, यानी कि आपके पास अगर गोल्ड है तो आपका अर्थव्यवस्था क्या है, स्ट्रोंग है। तो जैसे ही आपके एग्जाम में पूछा जाएगा ना अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार, तो अर्थशास्त्र तुरंत दिमाग में आ जाएगा, अर्थव्यवस्था गोल्ड, गोल्ड याद आ जाएगा ना, ऑप्शन में रहेगा वहाँ क्लाउडिया गोल्डिन, तो वही टिक कर देना है। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार 2023 में एक ही व्यक्ति को मिला है, क्लाउडिया गोल्डिन को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार ने भारत के पहले वेटलैंड शहर के रूप में किस शहर को विकसित करने की योजना बनाई है? तो इसका करेक्ट आंसर है उदयपुर शहर को। देखिए वेटलैंड का ये समझना है कि ये आर्द्र भूमि हो गया, ठीक है, और इसी का नाम हम लोग बोलते हैं रामसर साइट, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है।
तो राजस्थान किसको बनाने की घोषणा की है, योजना बनाई है? तो उदयपुर को, ठीक है, उदयपुर है। और यहाँ पर राजस्थान से के एक जयपुर से भी क्वेश्चन आता है ना कि गुलाबी शहर किसे कहा जाता है, तो जयपुर को कहा जाता है, ठीक है। और जयपुर क्या है, राजस्थान की राजधानी है, तो ये ध्यान रखना है। अच्छा, भारत में कुल कितना भी आर्द्र भूमि या तो रामसर साइट है, तो कितना है अभी है पचहत्तर भारत में, ठीक है, टोटल। अच्छा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बिहार के एग्जाम की दृष्टि से है और एग्जाम में पूछा जाता है, कई बार पूछा हुआ है कि बिहार का एकमात्र रामसर साइट कौन सा है, तो कांवर झील है। और कांवर झील कहाँ है, तो बेगूसराय में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लॉरियस एम्बेसडर के रूप में हाल ही में किस खिलाड़ी को चुना गया है, तो इसका करेक्ट आंसर है नीरज चोपड़ा को चुना गया है। लॉरियस एम्बेसडर के रूप में किस खिलाड़ी को चुना गया है, तो नीरज चोपड़ा को चुना गया, ठीक है। अब नीरज चोपड़ा से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है करंट अफेयर में कि पुरुष भाला फेंक रैंकिंग में विश्व के नंबर एक खिलाड़ी कौन है, तो पुरुष भाला फेंक में रैंकिंग में विश्व के एक नंबर खिलाड़ी बन गया है नीरज चोपड़ा, तो ये आपको याद रखना है। नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित है, तो भाला फेंक से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और ये हरियाणा के खिलाड़ी है, ये भी आपको याद रखना है। अक्टूबर 2023 में किसे नवरत्न का दर्जा दिया गया है, तो इसका करेक्ट आंसर है राइटर्स लिमिटेड को नवरत्न का दर्जा दिया गया है। अब इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि महारत्न का दर्जा जो है ना एक को मिला है, किसको मिला है, तो ऑयल इंडिया लिमिटेड को मिला है, ठीक है। यानी क्वेश्चन ऐसे आएगा कि हाल ही में तेरहवीं महारत्न कंपनी कौन बना, तो तेरहवीं महारत्न कंपनी ऑयल इंडिया लिमिटेड बना। यानी कि एक चीज़ ये भी ध्यान रखना है कि अभी भारत में कितना महारत्न कंपनी है, तो तेरह महारत्न कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अर्जुन पुरस्कार विजेता श्री अमित का संबंध किस खेल से है, तो इसका करेक्ट आंसर है बॉक्सिंग से इसका संबंध है। इस टाइप के क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको याद रखना है। अर्जुन पुरस्कार विजेता जो है श्री अमित, मतलब खिलाड़ी का नाम दे दिया, किस खेल से संबंधित है, तो आपको याद रखना है, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन पूछा जाता है, तो कुछ इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है, तो आपको याद रखना है। जैसे कि रुद्राक्ष पाटिल किस खेल से संबंधित है, तो निशानेबाजी से संबंधित है, निशानेबाजी है। रुद्राक्ष पाटिल जो है वो निशानेबाजी है। और पी आर श्रीजेश किस खेल से संबंधित है, तो हॉकी के खिलाड़ी हैं, ठीक है, हॉकी के गोलकीपर हैं ये, ठीक है, पी आर श्रीजेश। और सविता पुनिया किस खेल से है, तो हॉकी से संबंधित है, ठीक है। तो आपको दोनों को याद रखना है, पी आर श्रीजेश और सविता पुनिया ये हॉकी के गोलकीपर है, ठीक है। और एक है सीमा पुनिया, तो सीमा पुनिया जो है देखिए, एक सविता पुनिया हॉकी से हो गया, और सीमा पुनिया जो है वो डिस्कस थ्रो से है, डिस्कस थ्रो ऑप्शन में देगा या तो एथलेटिक्स का भी देगा, ठीक है। तो सीमा पुनिया जो है डिस्कस थ्रो से संबंधित है। अच्छा, एक खिलाड़ी है निकहत जरीन, निकहत जरीन बॉक्सिंग से संबंधित है। और एक है साक्षी कुमारी, ये कबड्डी से संबंधित है। और विकास ठाकुर भारोत्तोलन से संबंधित है और सुशीला देवी जूडो से संबंधित है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस आईआईटी वैज्ञानिकों ने कृत्रिम हृदय तैयार किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है आईआईटी कानपुर ने कृत्रिम हृदय तैयार किया है, ठीक है। अब इस टाइप के यहाँ एक क्वेश्चन एग्जाम यहाँ पूछा जाता है कि भारत का पहला इंजीनियरिंग कॉलेज कौन सा है, तो वो है आईआईटी रुड़की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईएमएफ ने 2023-24 में भारत का जीडीपी वृद्धि दर कितना अनुमानित किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है 5.9% ये आईएमएफ ने अनुमान लगाया, ठीक है। देखिए एक आईएमएफ का है इंपॉर्टेंट हो जाता है, एक विश्व बैंक का और एक यूएनओ का। तो ये तीनों किस कितने कितना अनुमान लगाया ये ध्यान रखना है। जैसे आईएमएफ लगाया 5.9%, अच्छा विश्व बैंक कितना इसका अनुमान लगाया तो 6.3% और यूएनओ जो है संयुक्त राष्ट्र कितना अनुमान लगाया तो 6.7%। तो ये आपको तीनों ध्यान रखना है, ठीक है। अब रही बात यहाँ आईएमएफ है जो है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है, विश्व बैंक है और यूएनओ, ये तीन आया ना, ये तीनों से इंपॉर्टेंट इतना है कि एग्जाम में कोई भी एग्जाम हो और कभी भी हो तो एग्जाम में पूछा जाता है। तो इन तीनों से जो जो क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको याद रखना है, ठीक है। जैसे आईएमएफ यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक, ये दोनों की स्थापना 1944 में हुआ था, ठीक है। और ये आईएमएफ और विश्व बैंक ये दोनों का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी है। इसे याद ऐसे रख लेना है कि आईएमएफ ये भी मुद्रा से संबंधित है और जो वर्ल्ड बैंक है वो भी मुद्रा से संबंधित है। अब दोनों का मुख्यालय कहाँ है? सबसे ज़्यादा मुद्रा जो ताकतवर है अमेरिका है, अमेरिका के वाशिंगटन डीसी में है दोनों का मुख्यालय, ठीक है, आईएमएफ और विश्व बैंक का। अब यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करंट अफेयर में याद रखना है कि जो विश्व बैंक का है वो वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, तो अजय पाल सिंह बंगा है, अजय पाल सिंह बंगा। और यूएनओ का महासचिव कौन है वर्तमान में, तो एंटोनियो गुटरेस है। तो ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आरोग्य मैत्री योजना का शुभारंभ केंद्र सरकार द्वारा कब किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है 13 जनवरी 2023 को क्या है आरोग्य मैत्री योजना का शुभारंभ किया गया है। इस योजना, ये है क्या योजना मालूम? इस योजना के तहत भारत प्राकृतिक आपदाओं या तो मानवीय संकट से प्रभावित किसी भी विकासशील देश को आवश्यक चिकित्सा सामग्री उपलब्ध करा सकेगा। तो ये है आरोग्य मैत्री योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लास्टिक उत्पाद बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है न्यूजीलैंड है। देखिए प्लास्टिक उत्पाद बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन था? तो वो है न्यूजीलैंड, ठीक है। अब न्यूजीलैंड से मालूम क्वेश्चन पूछा जाता है एक दो कि जैसे न्यूजीलैंड की राजधानी कौन सा है, तो वेलिंगटन है। न्यूजीलैंड की मुद्रा डॉलर है। अच्छा एक क्वेश्चन इससे पूछा जाता है न्यूजीलैंड से कि कीवी किस देश का राष्ट्रीय पक्षी है, तो कीवी है ना न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेलवे सुरक्षा बल का नया महानिदेशक किसे बनाया गया है? इनके रेलवे प्रोटेक्शन जो फोर्स है वो इसका नया महानिदेशक किसे बनाया गया है? तो मनोज यादव को बनाया गया है। ठीक है, ये है, इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मालूम रेलवे का बोर्ड का अध्यक्ष कौन है? अभी वर्तमान में रेलवे बोर्ड का चेयरमैन बोला जाता है, या तो अध्यक्ष या तो सीईओ, ये तीनों कौन है? अभी अभी नया बना है ये जया वर्मा सिन्हा जी बने हैं, है ना, महिला है जया वर्मा सिन्हा। रेलवे बोर्ड के वर्तमान चेयरमैन कौन है? तो जया वर्मा सिन्हा है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पंचायत एक खेल मैदान योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार द्वारा किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये केरल द्वारा किया गया है। ठीक है, देखिए एक पंचायत एक खेल इस टाइप की योजना सबसे पहले ने यूपी के मुख्यमंत्री जो हैं योगी आदित्यनाथ जी ये शुरू किए थे, एक जिला एक उत्पाद। तो आपको पूछा जाता है क्वेश्चन कि एक जिला एक उत्पाद योजना किसने शुरू किया था? तो योगी आदित्यनाथ ने। और किस राज्य सरकार ने? तो उत्तर प्रदेश ने शुरू किया था 2018 में। तो ये आपको याद रखना है। ठीक है, अब रही बात यहाँ केरल से क्वेश्चन पूछा गया है कि एक पंचायत एक खेल का मैदान जो है किस योजना जो है किस राज्य द्वारा किया गया? तो केरल द्वारा। अब केरल से इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन पूछा जाता है सबको यहाँ पर देखेंगे। देखिए के-, केरल से एक क्वेश्चन आता है कि पहले तो ये जानिए केरल की राजधानी का है तिरुवनंतपुरम। केरल का मुख्यमंत्री अभी कौन है? पिनराई विजयन। केरल का वर्तमान में राज्यपाल कौन है? तो आरिफ मोहम्मद खान है। ठीक है, एक क्वेश्चन इससे पूछा जाता है कि सर्वाधिक साक्षर राज्य कौन सा है? तो वो है केरल। सर्वाधिक लिंगानुपात किस राज्य का है? तो वो भी है केरल का। अच्छा, सर्वाधिक सबसे ज़्यादा थोरियम का उत्पादन कहाँ होता है? केरल में। तो आपको याद रखना है सबसे ज़्यादा थोरियम, सबसे ज़्यादा रबर और सबसे ज़्यादा मसाला का उत्पादन केरल में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तक स्मोक एंड एसेज के लेखक कौन है? तो स्मोक एंड एसेज के लेखक है ये अमिताभ घोष। ठीक है, स्मोक एंड एसेज के लेखक है अमिताभ घोष। अब कुछ इंपॉर्टेंट पुस्तक है जो उसका लेखक को आपको याद रख लेना है यहाँ पे, जैसे कि क्रांतिकारी पुस्तक के लेखक कौन है? संजीव सान्याल। जादूनामा के लेखक कौन है? जादूनामा जावेद अख्तर, जादूनामा जावेद अख्तर। और एक है रिंग साइड, इसका लेखक है कौन? विजय दर्डा, विजय दर्डा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व महासागर दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है 8 जून को मनाया जाता है। विश्व महासागर दिवस जो है प्रतिवर्ष 8 जून को मनाया जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर क्या है कि जून में जो इम्पोर्टेंट दिवस मनाया जाता है उसको देख लेते हैं। ठीक है, जैसे विश्व साइकिल दिवस कब मनाया जाता है? 3 जून को मनाया जाता है। विश्व ड्रग्स दिवस कब मनाया जाता है? तो 26 जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अस्सीवां गोल्डन ग्लोब पुरस्कार 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब मिला है? तो इसका करेक्ट आंसर है द फेबलमेंस को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब मिला है गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2023 में। ठीक है, अब रही बात यहाँ पर क्या है कि जैसे कि कोई भी चीज़ का है ना पुरस्कार का, फिल्म का और बेस्ट एक्टर और एक्ट्रेस, ये तीनों याद रखना चाहिए निश्चित रूप से। ठीक है, तो यहाँ जैसे गोल्डन ग्लोबल पुरस्कार मिला है सर्वश्रेष्ठ फिल्म का द फेबलमेंस को। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे मिला है? तो वो मिला है सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का ऑस्टिन बटलर को मिला है, ऑस्टिन बटलर को। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला है केट ब्लेंचेट को, केट ब्लेंचेट को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है फोर्टी कि राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन 2023 में कहाँ किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये अहमदाबाद में किया गया है। राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन जो है 2023 में अहमदाबाद में किया गया, ठीक है। अब एक इसी तरह क्वेश्चन आएगा कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस ये कहाँ मनाया गया था, ठीक है, यानी कि 2023 में भारतीय विज्ञान कांग्रेस, 2023 में भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ हुआ था? तो नागपुर विश्वविद्यालय में, नागपुर में हुआ था। तो ये आपको याद रखना है। और एक क्वेश्चन यहाँ याद रखना है कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो 28 फरवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतरिम सरकार का जो गठन हुआ था 1946 में, तो उसका मंत्री और कौन सा विभाग मिला था, ये आपसे पूछा गया, ठीक है। जैसे कि सरदार वल्लभ भाई पटेल को ये इसको कौन सा पद मिला था, ये किस विभाग के मंत्री थे? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे वो गृह मंत्री थे, ठीक है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कौन सा मंत्री थे? खाद्य एवं कृषि विभाग मंत्री थे। और जगजीवन राम जी थे, ये श्रम विभाग के मंत्री थे। और लियाकत अली खान ये वित्त मंत्री थे, ठीक है, जो कि लियाकत अली खान वित्त मंत्री थे। तो ये क्वेश्चन मालूम, ये सब क्वेश्चन इंपॉर्टेंट पूछा जाता है। इसमें मालूम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि एक क्वेश्चन ये है राजेंद्र प्रसाद के बारे में, ये मालूम उनहत्तरवीं बीपीएससी में भी क्वेश्चन पूछा गया है और बिहार जो टीचर का एग्जाम हुआ है 2023 में, उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया। दोनों में क्वेश्चन 2023 में एग्जाम में हुआ और दोनों में पूछा गया है कि जो अंतरिम सरकार के गठन में खाद्य एवं कृषि मंत्री कौन था, तो ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, ठीक है। इसे याद कैसे रखना है, देखिए खाद्य एवं कृषि यानी कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है, यानी प्रसाद को खाते हैं, ठीक है। तो ये खाद्य मंत्री में कौन आ जाएगा? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो ये ऐसे आपको याद रख लेना, ठीक है। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाता है option number C. Next question है कि किस अनुच्छेद के तहत संसद को संविधान में संशोधन करने की शक्ति प्रदान की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, यानी कि संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में है। अच्छा, संविधान संशोधन की जो प्रक्रिया है किस भाग में? तो भाग बीस में है। संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस देश से लिया गया है? तो दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए इसमें तीनों जो बताएं तीनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपको याद रखना है, तीनों एग्जाम में पूछा जाता है किस अनुच्छेद में, किस भाग में है और किस देश से लिया गया है, दक्षिण अफ्रीका से भाग बीस में है। तो ये सब चीज़ें आपको याद रखना है। राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा जारी होने के कितने माह के भीतर संसद के दोनों सदनों द्वारा अनुमोदित होनी आवश्यक है? तो इसका करेक्ट आंसर है एक माह के भीतर अनुमोदित होना आवश्यक है, ठीक है। अब राष्ट्रीय आपात की बात आई है तो जो वित्तीय आपात है वो किस भाग में है मान लो, तो वित्तीय आपात यानी कि नहीं सॉरी वित्तीय आपात नहीं मतलब आपात उपबंध, आपात उपबंध जो है वो भाग 18 में है और अनुच्छेद तीन सौ बावन से 60 तक है। और आपात उपबंध जो है किस देश के संविधान से लिया गया, तो जर्मनी से लिया गया, ठीक है। अच्छा, राष्ट्रीय आपात किस अनुच्छेद में है, यहाँ तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। राष्ट्रीय आपात जो है अनुच्छेद तीन सौ बावन में है। राष्ट्रपति शासन किस अनुच्छेद में है, तीन सौ छप्पन में है। और वित्तीय आपात है तीन सौ साठ में। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। राष्ट्रीय आपात तीन सौ बावन, राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन और वित्तीय आपात जो है वो तीन सौ साठ में है। अच्छा, राष्ट्रपति शासन बिहार में अब तक कितनी बार लगा है, तो आठ बार लगा है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कैबिनेट सचिव की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है। अभी जो एग्जाम हुआ है बिहार दरोगा का सत्रह दिसंबर 2023 में, ठीक है, वो उस एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है सेम कि किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती, ठीक है, लेकिन उसमें ऑप्शन अलग था। जैसे यहाँ पर कैबिनेट सचिव की नियुक्ति नहीं करती है, नियुक्ति किसका किसका करता है, तो प्रधानमंत्री की और संघ शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री की नियुक्ति करते हैं और महान्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं। और जो एग्जाम सत्रह तारीख को हुआ था उसमें ऑप्शन ये दिया हुआ था कि निम्नलिखित में से किसका नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है, तो उसमें ऑप्शन में था कि भारत के मुख्य न्यायाधीश, वायुसेना अध्यक्ष, राज्यपाल और एक था लोकसभा अध्यक्ष। तो इसमें आंसर हुआ था लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं करती है, बाकी भारत का मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करता है, वायुसेना अध्यक्ष की नियुक्ति करता है, राज्यपाल की भी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। लोकसभा का अध्यक्ष जो है ना उसका निर्वाचन होता है, लोकसभा के सदस्यों द्वारा इसका निर्वाचन होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और एक क्वेश्चन पूछा गया था राष्ट्रपति से, अभी सत्रह तारीख को जो बिहार दरोगा का एग्जाम हुआ था, इसी एग्जाम में पूछा गया है कि राष्ट्रपति का जमानत राशि कितना होता है, तो राष्ट्रपति का जमानत राशि होता है पंद्रह हज़ार रुपया, ये आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संसद निम्नलिखित में से किस से मिलकर बनती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मिलकर बनता है, ठीक है। अब यहाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि संसद आया यहाँ तो और लोकसभा आया, राज्यसभा आया, तो ये सब किस अनुच्छेद में, अनुच्छेद से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको याद रखना है, ठीक है। जैसे संसद किस अनुच्छेद में है, तो संसद अनुच्छेद उन्यासी में है, और राज्यसभा अनुच्छेद अस्सी में है, और लोकसभा का गठन किस अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद इक्यासी में। इसे याद करना कैसे, तो आसानी से याद हो जाएगा। जैसे कि ये अनुच्छेद देखिए लगातार है, अनुच्छेद उन्यासी, अस्सी, इक्यासी, इसे याद रखना है। एक शब्द सरल, ठीक है ना, सरल यानी कि संसद का अनुच्छेद उन्यासी और राज्यसभा का अस्सी और लोकसभा का इक्यासी, है ना। संसद, राज्यसभा, लोकसभा और अनुच्छेद क्या है, उन्यासी, अस्सी, इक्यासी। तो ये आपको ऐसे याद रख लेना, ठीक है। और राष्ट्रपति का पद किस अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद बावन में है। तो इस तरह से आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स में है कि उच्च न्यायालय के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो उच्च न्यायालय के संबंध में कौन सा कथन सही है, ये चेक करना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है मालूम ऑप्शन नंबर सी कि उच्च न्यायालय के न्यायिक पुनर्वलिको पुनर्विलोकन की शक्ति राज्य विधानमंडल वो केंद्र सरकार दोनों के अधिनियमों और कार्यकारी आदेशों की संवैधानिकता के परीक्षण के लिए है उच्च न्यायालय के, ठीक है। इसके यही सही है। बाकी जैसे कि ये दिया है कि उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति संबंधित राज्य के राज्यपाल द्वारा किया जाता है, तो ये गलत है मालूम। इसकी नियुक्ति करता है राष्ट्रपति और संबंधित राज्य के राज्यपाल द्वारा शपथ दिलाया जाता है, तो इस तरह से ये, ये गलत हो जाता है। ये, इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी ही है, ठीक है। अब यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो एग्जाम में जो पूछा जाता है उसको यहाँ पर रिवीजन करेंगे, ठीक है। जैसे कि पहले ये समझिए कि हाई कोर्ट जो है ना वो किस अनुच्छेद में है, तो उच्च न्यायालय जो है वो अनुच्छेद 214 में है, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट किस अनुच्छेद में है, तो ये जो 214 है ना, 2 1 4, इसको एक को अगर इधर कर देते हैं ना, यानी कि 1 2 4 का हो गया, तो ये हो गया सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट किस अनुच्छेद में है, तो 1 2 4 में है, 124 में है, ठीक है। और एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट पूछा जाता है कि सुप्रीम कोर्ट किस अनुच्छेद के तहत रिट जारी करता है, तो सुप्रीम कोर्ट जो है ना रिट जारी करता है अनुच्छेद 32 के तहत। और हाई कोर्ट किस अनुच्छेद के तहत रिट जारी करता है, तो ये हाई कोर्ट जो है अनुच्छेद 226 के तहत रिट जारी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद के अध्यक्ष निम्न में से कौन होते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर है राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है, ठीक है। और इसी तरह एक क्वेश्चन आता है ना कि नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है, तो वो भी प्रधानमंत्री ही होता है, ये ध्यान रखना है। अब राष्ट्रीय विकास परिषद से ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है तो इससे रिलेटेड है ना चार क्वेश्चन को यहाँ तुरंत याद रखेंगे, जो कि कन्फ्यूजन भी हो सकता है और तो वो भी दूर हो जाएगा और याद भी हमेशा रहेगा, ठीक है। जैसे राष्ट्रीय विकास परिषद का स्थापना कब हुआ था, तो उन्नीस सौ बावन में हुआ था, ठीक है। अब उन्नीस सौ बावन में मालूम चार इंपॉर्टेंट घटना हुआ जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे लोकसभा का गठन कब हुआ, तो उन्नीस सौ बावन में हुआ। राज्यसभा का गठन कब हुआ, तो उन्नीस सौ बावन में हुआ। और राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ, उन्नीस सौ बावन में हुआ। और एक क्वेश्चन आता है कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम का प्रारंभ कब हुआ, तो वो भी उन्नीस सौ बावन में हुआ था। तो ऐसे आपको याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम निम्न में से किस विषय पर किया गया था, तो इसका करेक्ट आंसर है जो पहला संविधान संशोधन हुआ था वो भूमि सुधार संबंधी था, यानी इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी।
भूमि सुधार संबंधी था, ठीक है। देखिए भारत के जो संविधान है उसके मूल संविधान में आठ क्या था, अनुसूची था, आठ अनुसूची, बाद में चार अनुसूची जोड़ा गया, ठीक है। तो जो बाद में चार अनुसूची जोड़ा गया इससे एग्जाम में ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, बार बार रिपीट होते रहता है, ठीक है। तो वो आठ जो चार अनुसूची था वो कौन कौन था, तो पहला अनुसूची जोड़ा गया था वो ये नौवीं अनुसूची था। नौवीं अनुसूची में ही जो कि ये भूमि सुधार से संबंधित था, ये पहला संशोधन के तहत नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया संविधान में, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और नौवीं अनुसूची में क्या है, भूमि सुधार संबंधी है। दसवीं अनुसूची में क्या है, दल बदल है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आपको ध्यान रखना है। सिंपल पूछ लिया जाता है कि दल जो दल बदल का संबंध है किस अनुसूची में, तो दसवीं अनुसूची में है। और पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा किस अनुसूची में दिया गया, तो ग्यारहवीं अनुसूची में दिया गया। और नगर पालिका को बारहवीं अनुसूची में दिया गया। तो ऐसे आपको याद रख लेना है। नौवीं अनुसूची हो गया भूमि सुधार संबंधी, दसवीं हो गया दल बदल, ग्यारहवीं पंचायती, बारहवीं नगर पालिका। तो ऐसे आपको याद रख लेना है, ठीक है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि संविधान संशोधन द्वारा शिक्षा, वन, वन्य जीवों एवं पक्षियों का संरक्षण विषय को राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरण किया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा किया गया है, ठीक है। अब बयालीसवां संविधान संशोधन यहाँ आया तो इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पूछा जाता है, ठीक है, एक दो तीन क्वेश्चन पूछा जाता है, तो सबको यहीं पर एक साथ रिवीजन करेंगे ताकि कभी कंफ्यूजन ना हो। तो पहला क्वेश्चन तो ये हो गया कि वन, वन्य जीवों एवं पक्षियों का संरक्षण जो है ना वो राज्य सूची से समवर्ती सूची में कर दिया गया। कब? तो बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा। ये कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, ठीक है ना। क्वेश्चन आता है ना कि भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य को किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया, तो मूल कर्तव्य को भी बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत उन्नीस सौ छिहत्तर में ही जोड़ा गया था। और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि जो प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द को कब जोड़ा गया था, तो यही बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत उन्नीस सौ छिहत्तर में ही जोड़ा गया था। तो ये इसे आपको याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्तमान में राष्ट्रपति एवं मंत्रिपरिषद के मध्य संबंधों का संचालन निम्न में से किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा संचालित होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा होता है। क्या? तो वर्तमान में राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के बीच जो है ना संबंधों का संचालन चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा होता है। अब चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा और कोई अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो भी यहाँ पर रिवीजन कर लेंगे। तो कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, बार बार रिपीट भी होता है कि संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से कब हटाया गया, किस संविधान संशोधन संशोधन के तहत हटाया गया? तो चौवालीसवां संविधान संशोधन के तहत उन्नीस सौ अठहत्तर में संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटाकर एक विधि अधिकार बनाया, बनाया गया था। तो ये इसे आपको याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कृष्ण छिद्र सिद्धांत के प्रतिपादक थे, तो कौन थे? एस चंद्रशेखर। कृष्ण छिद्र यानी ब्लैक होल का सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो एस चंद्रशेखर थे। ठीक है, ब्लैक होल क्या है कि यह ब्रह्मांड का ऐसा क्षेत्र है जहां सिर्फ और सिर्फ अंधकार ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोप में पिरेनीज पर्वत श्रृंखला किन दो देशों को अलग करती है? तो इसका करेक्ट आंसर है स्पेन और पुर्तगाल को अलग करती है। कौन? पिनेरिज पर्वत श्रृंखला। दो इंपॉर्टेंट पर्वत श्रृंखला है जो कि आपको एग्जाम में पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है। जैसे आल्प्स पर्वत किसको किसको अलग करती है? फ्रांस एवं इटली को। और एक है जूरा पर्वत, तो जूरा पर्वत जो है वो फ्रांस एवं स्विट्जरलैंड को अलग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन भारत का पहला स्वदेशी प्रयास से बना परमाणु विद्युत केंद्र है? तो इसका करेक्ट आंसर है कलपक्कम परमाणु विद्युत केंद्र। देखिए यहाँ क्वेश्चन में क्या कंफ्यूजन वाला है, इसलिए आपको विशेष ध्यान रखना है। देखिए अगर पूछ लिया जाए ना कि भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र कौन सा है, यानी परमाणु विद्युत संयंत्र कौन सा है, तो वो है तारापुर ऊर्जा संयंत्र जो कि महाराष्ट्र में है पहला। लेकिन अगर वो पूर्ण रूप से स्वदेशी, यानी कि क्वेश्चन में अगर दे दे भारत का पहला स्वदेशी प्रयास से बनाया हुआ, तो वो है कलपक्कम परमाणु विद्युत केंद्र जो कि तमिलनाडु में है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है कि डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कलपक्कम परमाणु विद्युत केंद्र किस राज्य में, कहाँ है, तो तमिलनाडु में। तो आपको ये सब चीज़ें किस राज्य में सबका ध्यान रखना आपको। जैसे राणा प्रताप सागर परमाणु केंद्र ये कहाँ है, तो राणा प्रताप वाला है रावत भाटा राजस्थान में है, ठीक है। और नरौरा जो है ये यूपी में है, और तारापुर महाराष्ट्र में है, कलपक्कम जो है तमिलनाडु में है। तो ऐसे आपको याद रख लेना है। अच्छा, कैगा कहाँ है? कैगा परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ है? कर्नाटक में है। और एक है काकरापारा जो पूछा जाता है वो है गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर्वतीय दरों, दर्रों का सही पश्चिम से पूर्व का जो क्रम पहचानिए। पश्चिम से पूर्व के बारे में बताना है ना, पश्चिम से यानी इधर से इधर जो है दर्रा पूर्व, पश्चिम से पूर्व तक बताना है। तो कौन सा पश्चिम में सबसे पहले आएगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाता है क्या मालूम, ये ऑप्शन नंबर ये है सी, ठीक है। पहले आएगा कौन, सिपकिला दर्रा, ठीक है, सिपकिला आएगा, फिर आएगा लिपुलेख दर्रा, और फिर आता है नाथुला दर्रा, और फिर आएगा बोमडीला दर्रा, ठीक है। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट आता है कि ये दर्रा के पूछ लिया जाता है ये दर्रा है कहाँ, सिपकिला दर्रा कहाँ है, तो सिपकिला दर्रा जो है ना ये आपको याद रखना है हिमाचल प्रदेश में, और नाथुला दर्रा जो है वो है सिक्किम में, और बोमडीला दर्रा है अरुणाचल प्रदेश में, और लिपुलेख दर्रा है उत्तराखंड में। तो ये आपको याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एन्नौर बंदरगाह कहाँ स्थित है, तो इसका करेक्ट आंसर है एन्नौर बंदरगाह जो है ये है तमिलनाडु में, ठीक है, एन्नौर बंदरगाह तमिलनाडु में। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है ना, कि भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है, तो वो कृष्णापट्टनम, कृष्णापट्टनम बंदरगाह जो कि विशाखापत्तनम में है। और भारत का जो है पहला प्राकृतिक बंदरगाह, सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? तो वो है मुंबई बंदरगाह। सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है मुंबई बंदरगाह। और एक क्वेश्चन आता है मालूम कि किस बंदरगाह का नाम पंडित जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह रखा गया? तो न्हावा शेवा बंदरगाह का नाम है ना पंडित जवाहरलाल नेहरू के नाम पर रखा गया है, जो कि महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची वन को सूची टू से मिलाना है। ये क्या है, वनस्पति का प्रकार दिया हुआ है और किस क्षेत्र में होता है ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो जैसे कि माकवी जो वनस्पति का है प्रकार, तो ये कहाँ है मालूम, भूमध्य सागर के तटीय क्षेत्र में पाया जाता है ये माकवी। और फिम्बस जो है ये पाया जाता है दक्षिणी अफ्रीका में। और चैपरेल जो है ये है कैलिफोर्निया में, चैपरेल कैलिफोर्निया में। और मेटोरेल जो है वो चिली में है, मेटोरेल जो है वो चिली में है। तो इस तरह से इसका आंसर क्या हो जाता है, इसका करेक्ट आंसर हो जाता है option number A. Next question है कि वातावरण के जैविक एवं अजैविक घटकों की अंतःक्रिया से विकसित तंत्र को क्या कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है इसे पारिस्थितिकी तंत्र कहा जाता है, ठीक है। पारिस्थितिकी तंत्र किसे कहते हैं कि वातावरण के जैविक एवं अजैविक घटकों की अंतःक्रिया से विकसित तंत्र को पारिस्थितिकी तंत्र कहा जाता है, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ याद रखना है कि पारिस्थितिकी तंत्र जो है ये शब्द किसने दिया? तो एजी टेंसले ने दिया। पारिस्थितिकी तंत्र शब्द किसने दिया? तो एजी टेंसले ने दिया। इसे याद कैसे रखना है कि परिस्थिति चाहे कैसा भी हो टेंशन नहीं लेना है, परिस्थिति चाहे जैसा भी हो टेंशन नहीं लेना, यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र शब्द किसने दिया? एजी टेंसले ने दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर है फिफ्टी एट, इसमें पूछा है कि मौसम आधारित फसल बीमा योजना सर्वप्रथम लागू की गई थी, तो ये कब लागू किया था? तो कब की बात नहीं, ये मतलब कहाँ लागू किया गया था? तो कर्नाटक में, ठीक है। मौसम आधारित फसल बीमा योजना सर्वप्रथम लागू की गई थी कर्नाटक में, ठीक है। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना कब हुआ? तो उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कृषि मूल्य आयोग की स्थापना की गई, तो कब की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है उन्नीस सौ पैंसठ में की गई थी, ठीक है। अच्छा, उन्नीस सौ पैंसठ में और क्या हुआ था? भारत पाकिस्तान युद्ध भी हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ में, तो ये भी ध्यान रखना है। और है ना, कृषि मूल्य आयोग की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौद्रिक नीति है, तो इसका करेक्ट आंसर है ये राजकोषीय नीति का क्या पूरक है। मौद्रिक नीति जो है राजकोषीय नीति का पूरक है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि मौद्रिक नीति कौन जारी करता है, तो राष्ट्र जो आरबीआई द्वारा है ना, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा जारी किया जाता है मौद्रिक नीति। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा एक वित्तीय समावेशन की प्रक्रिया की सफलता में बाधक है? तो इसका करेक्ट आंसर है वित्तीय समावेशन की प्रक्रिया के सफलता में बाधा के निम्न आय, निरक्षरता, बैंक शाखाओं का अभाव, ये सभी है जो कि है ना वित्तीय समावेशन की प्रक्रिया में बाधक है। तो इसका आंसर होता है उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में मुद्रा स्फीति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है? तो इसका करेक्ट आंसर है कि घटा हुआ मुद्रा परिचलन यानी कि मनी सर्कुलेशन मुद्रा स्फीति के संदर्भ में सहायता करता है। ठीक है, क्वेश्चन क्या है एक बार फिर से समझिए। भारत में मुद्रा स्फीति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो घटा हुआ मुद्रा परिचलन यानी कि मनी सर्कुलेशन मुद्रा स्फीति के नियंत्रण में सहायता करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में मुद्रा गुणक को परिभाषित किया जाता है, तो कैसे किया जाता है? भारत में मुद्रा गुणक को परिभाषित किया जाता है तो इसका आंसर है कि बृहद मुद्रा बटे आरक्षित मुद्रा। इसका आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी। मुद्रा गुणक को परिभाषित किया जाता है बृहद मुद्रा बटा में क्या है आरक्षित मुद्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में निरूपित समावेशी विकास निम्नलिखित में से किस एक को सम्मिलित नहीं करता है? तो जो समावेशी समावेशी विकास है ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में, इसमें कौन सा नहीं है? तो ये गरीबी में कमी लाना ये तो है समावेशी विकास में, रोजगार अवसरों का विस्तार करना ये भी है, पूंजी बाजार का सशक्तिकरण करना ये नहीं है। ठीक है, ये जो समाज समावेशी समावेशी विकास है इसमें ये नहीं है। बाकी लिंग असमता में कमी लाना ये भी है। तो इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अब यहाँ दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रख लेना है। जैसे एक तो है कि ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कितना था, 2007 से 2012। बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल 2012 से 2017 है। ठीक है, देखिए ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य जो है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है उद्देश्य क्या था, तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था समावेशी विकास। ठीक है, ये दिया है समावेशी विकास। और बारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था, तेज, अस्थायी और अधिक समावेशी विकास। तो ये था इसका मेन उद्देश्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 1931 में भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव की फांसी के विरोध में आरा में किसके नेतृत्व में विशाल जनसभा का आयोजन किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है श्रीमती कुसुम देवी के नेतृत्व में आ, क्या है कि जो फांसी हुआ था उनके विरोध में आरा में श्री कुसुम देवी के नेतृत्व में विशाल जनसभा का आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस समिति का गठन देसी रियासतों के लिए किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ये बटलर समिति का गठन जो है देसी रियासतों के लिए किया गया था, ठीक है। और एक जो समिति में एक क्वेश्चन आता है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच करने के लिए किस समिति का गठन किया गया था, तो किस आयोग का, तो हंटर आयोग का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश शासन के दौरान कौन सी भू राजस्व व्यवस्था सबसे ज़्यादा क्षेत्रों में लागू की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ये रैयतवाड़ी व्यवस्था, ठीक है, सबसे ज़्यादा क्षेत्रों में लागू की गई थी रैयतवाड़ी व्यवस्था। देखिए यहाँ जो है ना तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। एक है रैयतवाड़ी व्यवस्था, एक है अस्थायी बंदोबस्त और एक है स्थानीय स्वशासन। ये इतना तीनों इंपॉर्टेंट है कि एग्जाम में बार बार रिपीट होते रहता है, चाहे कोई भी एग्जाम हो। अभी आपको मालूम होना चाहिए, अभी जो भी बिहार दरोगा का एग्जाम दिए हैं तो उन्हें ये याद होगा कि रैयतवाड़ी व्यवस्था का जनक कौन है, इसकी शुरुआत किसने किया। ये एग्जाम में, ये जो एग्जाम हुआ सत्रह दिसंबर को, इसमें ये पूछा गया है सत्रह दिसंबर 2023 में जो बिहार दरोगा का एग्जाम हुआ है इसमें पूछा गया था कि रैयतवाड़ी व्यवस्था की शुरुआत किसने किया था, तो थॉमस मुनरो ने किया था, ये ध्यान रखना है। और अस्थायी बंदोबस्त का जनक कौन है, तो लॉर्ड ये कॉर्नवालिस है, ठीक है, अस्थायी बंदोबस्त का कॉर्नवालिस। एक है स्थानीय स्वशासन का जनक, तो वो है लॉर्ड रिपन। तो ये तीनों आपको याद रखना है, ठीक है। फिर से समझिए, रैयतवाड़ी व्यवस्था थॉमस मुनरो, अस्थायी बंदोबस्त बालिस, बंदोबस्त बालिस और स्थानीय स्वशासन वो है लॉर्ड रिपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित विद्रोहों का कालक्रम के अनुसार कौन सा विकल्प सही व्यवस्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है कि सबसे पहले इसको क्या कालक्रम के अनुसार किसी को भी सजाने के लिए आपको ईस्वी जानना जरूरी है। ईस्वी जानेंगे तभी आपके आंसर ठीक कर सकते हैं। तो जैसे कि सन्यासी विद्रोह कब हुआ था, तो सत्रह सौ तिरसठ में हुआ था, सत्रह सौ तिरसठ से अठारह सौ ईस्वी तक चला था, तो ये हुआ था सत्रह सौ तिरसठ। फिर नील विद्रोह कब हुआ था, अठा नील विद्रोह हुआ था अठारह सौ उनसठ से साठ तक हुआ था, यानी कि अठारह सौ उनसठ इसको लिखते हैं, अठारह सौ उनसठ। और पावना विद्रोह हुआ था अठारह सौ तिहत्तर में। तो इस तरह से सबसे पहले सन्यासी विद्रोह होगा, उसके बाद सन्यासी विद्रोह नहीं, फिर से समझिए कि सन्यासी विद्रोह सत्रह सौ तिरसठ है, ठीक है, और ये अठारह सौ, हाँ सही है, ये सत्रह सौ तिरसठ, ये अठारह सौ उनसठ है। तो ये सन्यासी विद्रोह हो गया पहले, फिर नील विद्रोह हुआ था, उसके बाद हुआ था पावना विद्रोह। तो ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है ना कि इस विद्रोह का नेतृत्व किसने किया, तो आपको याद रखना है तीनों, जैसे कि सन्यासी विद्रोह, सन्यासी विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था, तो केना सरकार और द्विज नारायण ने किया था। और नील विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो तिरुत सिंह ने किया था, तिरुत सिंह ने किया था। कई बार एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, नील विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तिरुत सिंह ने किया था। पाबना विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो ईशान चंद्र राय एवं शंभू पाल ने किया था। ईशान चंद्र राय एवं शंभू पाल ने पाबना विद्रोह का नेतृत्व किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में प्रकाशित होने वाले समाचार पत्र बंगाल गजट के प्रकाशक कौन थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको तो याद रखना है, हमेशा रट के रखना है। बंगाल गजट के प्रकाशक कौन थे? तो जेम्स अगस्टस हिक्की थे। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ से चार क्वेश्चन पूछा जाता है घुमा घुमा के। ठीक है, तो आपको याद रखना है, जैसे कि भारत का पहला समाचार पत्र कौन था? तो वो बंगाल गजट था। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत का पहला समाचार पत्र कौन था? तो बंगाल गजट था। बंगाल गजट के संपादक कौन थे? जेम्स अगस्टस हिक्की। और एक क्वेश्चन आता है कि भारत का पहला हिंदी समाचार पत्र कौन था? तो वो था उर्तंड मार्तंड। तो उर्तंड मार्तंड था। और जो पहला हिंदी समाचार पत्र है उर्तंड मार्तंड, उसके संपादक कौन है? तो उसके संपादक है जुगल किशोर जी, है ना, पंडित जुगल किशोर जी। तो ये आपको याद रखना है। ठीक है, पंडित जुगल किशोर जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अरुंडेल कमेटी ने निम्न में से किसकी सिफारिश की थी? तो अरुंडेल कमेटी ये सिफारिश किए थे विभाजित बंगाल को पुनः संयुक्त करने हेतु, है ना, विभाजित बंगाल को पुनः संयोजित करने हेतु। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित संस्थाओं को उनकी स्थापना के आधार पर क्रमवार सजाएं। तो इसमें क्रमवार सजाने के लिए फिर इस पर जानना जरूरी है। तो इंडियन लीग की स्थापना कब हुआ था? 1875 में हुआ था। ठीक है, मद्रास महाजन पद महाजन जो सभा है इसका स्थापना अठारह सौ चौरासी में हुआ था। और बॉम्बे एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ बावन में हुआ था। और इंडियन एसोसिएशन इसका स्थापना कब हुआ था? अठारह सौ छिहत्तर में हुआ था। तो क्रम में सजाना है तो सबसे पहले कौन सा आ जाएगा? अठारह सौ बावन वाला, यानी कि ये आएगा ना तीन वाला, तो तीन अठारह सौ बावन आएगा, फिर अठारह सौ आएगा कौन सा? पचहत्तर, यानी कि तीन और एक, यानी इसका आंसर हो जाता है बी, है ना, तीन और एक पहले किसमें? इसमें है। ठीक है, ये चीज़ हो गई याद। और यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये याद पूछा जाता है ना कि इंडियन लीग की स्थापना किसने किया था, तो आपको ये चारों का याद रखना है। जैसे इंडियन लीग का स्थापना किसने किया था? तो शिशिर कुमार घोष ने किया था। इंडियन लीग की स्थापना शिशिर कुमार घोष ने किया था। मद्रास महाजन जो सभा है इसका स्थापना राघवाचारी, जी सुब्रमण्यम और आनंद चार्लू, ये तीनों मिलकर किए थे। ठीक है, राघवाचारी, जी सुब्रमण्यम और आनंद चार्लू। अच्छा, बॉम्बे एसोसिएशन के संस्थापक कौन है? तो वह दादा भाई नेहरू और इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन है? तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस है। तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस शासक ने गुलरुखी नाम से कविताओं की रचना की? तो इसका करेक्ट आंसर है ये किए थे सिकंदर लोदी ने। गुलरुखी नाम से कविताओं की रचना किया था सिकंदर लोदी ने। अब सिकंदर लोदी से एक क्वेश्चन यह पूछा जाता है कि आगरा शहर का संस्थापक कौन है? तो सिकंदर लोदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 73, इसमें क्या है, कौन सुमेलित नहीं है, यानी कि ये हड़प्पाकालीन स्थल है और उस नदी के पर के किनारे स्थित है, ये बताना है, ठीक है। तो इसमें क्या है, जैसे कि मोहनजोदड़ो ये सिंधु नदी के किनारे स्थित है, ये सही है। और कालीबंगा घग्गर नदी के किनारे है, ये सही है। और रोपड़ जो है यहाँ दिया है रोपड़ चेनाब नदी के किनारे, लेकिन ये गलत है। रोपड़ जो है ना सतलज नदी के किनारे है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। और कोट दीजी जो है ये सिंधु नदी के किनारे, ये भी सही है। तो इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, ये सुमेलित नहीं है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अच्छा, मोहनजोदड़ो से क्वेश्चन आता है, मान लो सिंपल के मोहनजोदड़ो का अर्थ है, तो मोहनजोदड़ो का अर्थ है मृतकों का टीला। और सबसे बड़ा अन्नागार या स्नानागार कहाँ मिला? तो मोहनजोदड़ो में ही मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंदावर का युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है चंदावर का युद्ध मोहम्मद गौरी और जयचंद के बीच लड़ा गया था, ठीक है। अच्छा, मोहम्मद गौरी से दो और युद्ध, युद्ध है, आपको ध्यान रखना है। ये तराइन का प्रथम युद्ध और तराइन का दूसरा युद्ध, वो किसके बीच लड़ा गया था? मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच ये दोनों युद्ध लड़ा गया था। जो तराइन का पहला युद्ध और तराइन का दूसरा युद्ध, ठीक है, ये ध्यान हो गया। अच्छा, यहाँ चंदावर का युद्ध जो है ये पूछा है कि मोहम्मद किसके बीच लड़ा गया, तो मोहम्मद गौरी और जयचंद के बीच। अब इसी तरह एक है चंदेरी का युद्ध, तो चंदेरी का युद्ध किसके बीच हुआ था? तो बाबर और मेदिनी राय के बीच हुआ था, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित चीनी बौद्ध यात्रियों में सबसे बाद में भारत यात्रा किसने की थी? तो सबसे बाद में भारत यात्रा किसने किया था, तो यहाँ पर कौन कब किया था, तो ये आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। जैसे कि जो संग्युन है ये तीन सौ निन्यानवे ईस्वी में आया था, ठीक है, तीन सौ निन्यानवे ईस्वी में आया था संग्युन। और जो इत्सिंग है, इत्सिंग आया था छः सौ पचहत्तर ईस्वी में। और फायन जो आया था, फायन कब आया था भारत? तीन सौ, फायन जो आया था वो तीन सौ निन्यानवे ईस्वी में आया था, ठीक है। और जो हर्षवर्धन है ये तो भारत का ही शासक था, ठीक है। हर्षवर्धन के समय आया था हुएन सोंग छः सौ तीस ईस्वी में, ठीक है। तो इसमें सबसे बाद में पूछा कौन आया, तो इत सिंह आया था, ये ध्यान रखना है। अब यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, कौन सा मालूम, कि हर्षवर्धन किसके समय भारत आया था, मतलब हुएन सोंग किसके समय भारत आया था, तो हर्षवर्धन के समय आया था। इसे याद ऐसे रख लेना है, ह्वेन सोंग हर्षवर्धन, ह्वेन सोंग हर्षवर्धन। तो ह्वेन सोंग किसके समय भारत आया था, तो हर्षवर्धन के समय भारत आया था, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। और इस तरह से आपका सेट नंबर चौदह का जीके और science का पूरा क्वेश्चन होता है समाप्त। और पिछले वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि ई सारस एप्लीकेशन किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये किया गया था ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया था, ठीक है। और आज का क्वेश्चन है कि काला अशोक किस वंश का शासक था? इसका आंसर आप कमेंट में दीजिएगा और कोई भी डाउट हो तो कमेंट में पूछिएगा। और एक चीज़ हमेशा याद रखना है कि आपकी मुस्कान एक अनमोल खजाना है, इसे छोटी छोटी बातों में खोने ना दें। पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें।